दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत ही वेल रिसर्च टॉपिक है। इसको प्रिपेयर करने के लिए हमने एक्सटेंसिव रिसर्च की है, फीडबैक लिया है और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पर आधारित ये वीडियो हम आपके लिए लाए हैं। वीडियो का टॉपिक है how to manage your parents in India, their emotional and financial wellbeing. Hindi में कहे तो अपने पेरेंट्स का इंडिया में कैसे ध्यान रखें, उसके ऊपर ये वीडियो होने वाला है। तो सबसे पहले मुन्ना पापा यूएसए वीडियो चैनल में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ।
मैं आप सबका मेरे इस चैनल में स्वागत करता हूँ और ये आज का जो विषय है बहुत ही मार्मिक है और मैं चाहता हूँ कि आप इसे ध्यान से देखें और पूरा देखें। धन्यवाद।
तो दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो यूएस में है, यूएस आने का सोच रहे हैं, और ये उन लोगों के लिए भी है जिनके बच्चे यूएस में हैं, उन पेरेंट्स के लिए। तो इस वीडियो को हमने सिक्स पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहला पार्ट है सेफ्टी, दूसरा पार्ट है ऑटोमेशन एंड मशीन, तीसरा पार्ट है हेल्थ, चौथा पार्ट है नेटवर्किंग, पांचवा पार्ट है इमोशनल वेलबींग और छठा पार्ट है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म फॉर पेमेंट्स। हम एक एक करके इन छह पॉइंट्स पर आपसे बात करेंगे और हम समय समय पर मुन्ना पापा से उनके विचार भी जानेंगे। पहला पॉइंट है सेफ्टी। सेफ्टी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसर्न है इंडिया में और मेरा ऐसा मानना है सबसे इम्पोर्टेंट अगर इन छह पॉइंट्स में है तो वो है सेफ्टी। सेफ्टी के लिए आप अनेक स्टेप उठा सकते हैं। बहुत सारे लोग यूएस में परेशान होते हैं अपने पेरेंट्स की सेफ्टी को लेकर, तो उसके लिए हम तीन या चार सजेशन लाए हैं आपके लिए। पहला हमारा सजेशन है सिक्योरिटी कैमरा। सिक्योरिटी कैमरास भी अलग अलग टाइप के आते हैं। एक आते हैं बड़े बड़े सिक्योरिटी कैमरास जो घर के बाहर लगते हैं, जो कि वॉल पे माउंट होते हैं, बड़ी साइज़ के होते हैं, जो कि जिनके कैमरा के अंदर होते हैं, जिन पे की क्लाउड रिकॉर्डिंग भी होती है, वो है बड़े सिक्योरिटी कैमरास। ये सिक्योरिटी कैमरास घर के जनरली बाहर लगते हैं, वाटर प्रूफ होते हैं। ये गाड़ी की पार्किंग की तरफ देखते हैं, पास वाले घर की तरफ देखते हैं, मेन डोर की तरफ देखते हैं और इनमें जनरली 24 घंटे की रिकॉर्डिंग भी होती है और इनको ऐप के थ्रू भी देख सकते हैं। ये है बड़े सिक्योरिटी कैमरास। इनको लगाने का खर्च भी ज़्यादा आता है, करीबन पंद्रह से बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार तक का खर्च इनको लगाने का आता है। आ, मुन्ना पापा से मैं जानूंगा कि सिक्योरिटी कैमरा इंस्टॉल कर, कराने में उनका क्या एक्सपीरियंस रहा।
मैंने हाल ही में अमेरिका आने से दो माह पहले ही मेरे घर पर चार कैमरे लगवाए हैं जिनकी रिकॉर्डिंग तीस दिन तक होती है और ये बहुत ही सुरक्षा के हिसाब से बहुत ही अच्छा कदम है।
दूसरा पॉइंट है दोस्तों सेफ्टी में बेबी कैमरास। बेबी कैमरास जैसे कि आप नाम से समझेंगे, ये बेबीज़ के लिए होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, यूएसबी सपोर्टेड होते हैं, इन्हें घर में जगह जगह इंस्टॉल किया जाता है। इन इनमें रिकॉर्डिंग जो होती है वो छोटे टाइम के लिए होती है, जैसे कि कुछ घंटों के लिए या 24 घंटे के लिए। इन्हें आप फ़ोन पर देख सकते हैं। तो इस पर भी हम मुन्ना पापा से उनके विचार जानेंगे, क्योंकि उसके थ्रू भी हमने काफ़ी कम्युनिकेट किया था मुन्ना पापा से। ये जो छोटे बेबी कैमरास लगे हैं, इनके बारे में आपका क्या विचार है?
जी हाँ, ये भी उपयोगी है, पर इनकी रेंज मेरे हिसाब से बहुत कम होती है। इसलिए तो मैं तो ये चाहता हूँ कि सबसे पहले तीन बड़े कैमरे अपने फ्लैट या मकान बंगले पे लगाना ज़रूरी है। बाद में ये छोटे छोटी जगह बाथरूम में है या किचन है या ऐसे छोटी छोटी जगह छोटे कैमरे लगाए जा सकते हैं।
हम्म, और छोटे कैमरास में एक और फीचर था जिसे हम बोलते हैं टू वे कम्युनिकेशन, जिसके थ्रू दूसरे लोग भी आपको ब्रॉडकास्ट मैसेज कर सकते हैं, बोल सकते हैं।
ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है कि यहाँ के जो हमारे बच्चे हैं, जो यहाँ पर आए हुए हैं, वो हमें लगातार भारत में हमारी एक्टिविटी पर नज़र रखें ताकि कोई भी विकट परिस्थिति होने पर वो हमारी मदद कर सकें।
और दोस्तों ये छोटे baby cameras two way communication है, तो हम इस पर अगर कुछ बोलेंगे तो कैमरे के अंदर से आवाज़ आएगी। कुछ लो क्वालिटी कैमरास होता है जिनमें आवाज़ बहुत जम के नहीं आती, स्पष्ट नहीं आती, खरखर आती है, लेकिन जनरली सिक्योरिटी कैमरास जो बेबी कैमरास है उनके थ्रू भी कम्युनिकेट किया जा सकता है। तो आप अपने माता पिता को सतर्क कर सकते हैं अगर आपको ऐसा लगे कि वो किचन में कुछ कर रहे हैं या कुछ भी ऐसा कार्य कर रहे हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए, तो आप अपनी आवाज़ सिक्योरिटी कैमरा के थ्रू उन्हें बता सकते हैं। सेफ्टी के लिए हमारा अगला पॉइंट है शालीमार टाउनशिप या बड़ी टाउनशिप में रहना जिसमें सिक्योरिटी गार्ड हो। तो पापा, इंदौर में कौन सी ऐसी टाउनशिप है जिनमें कि सिक्योरिटी गार्ड और सेफ्टी अच्छी है?
मैं जहाँ तक समझता हूँ कि इंदौर में आजकल अच्छी अच्छी ऐसी सोसाइटीज़ इंदौर देवास रोड पे और इंदौर उज्जैन रोड पे और भोपाल रोड पे बनी हुई है, जहाँ पे आराम से फ्लैट किराए से लेकर या खरीद कर रहा जा सकता है। इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये है कि जो बच्चे यहाँ अमेरिका में हैं, वो अपने पिता की वित्तीय मदद कर सकें या लोन लेकर मकान किराए पे दिलवा दें या खरीदवा दें। ये मेरी दृष्टि में एक बहुत उचित कदम है।
और इन घरों को लेते वक्त अस्पताल के पास होना भी एक कंसिडरेशन होना चाहिए।
हाँ, ऐसे भी आजकल इंदौर एक बहुत ही विकसित शहर बन चुका है और अच्छा अच्छा अस्पताल दिल्ली और बॉम्बे से इंदौर में शिफ्ट हो चुके हैं। वेदांता है और
बम्बई अस्पताल।
हाँ बॉम्बे हॉस्पिटल है, पुराना है, चौथरा में और धीरू भाई अंबानी जी ने भी अपनी परिवार के नाम से भी एक अस्पताल यहाँ पे चौहत्तर स्कीम के पास खोला है। तो कई अस्पताल आसपास हैं। तो हमारा, हमारी प्रायोरिटी ये रहेगी कि इन अस्पतालों के आसपास हम अपने फ्लैट या बंगला किराए पे या खरीदवा लें।
ओके, दोस्तों पहला पॉइंट था सेफ्टी, अब हम चलते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट है ऑटोमेशन एंड मशीन्स। इस पॉइंट में हम बात कर रहे हैं ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की, जिसमें ड्रायर हो, सारी सुविधाएँ हो और डिश वॉशर की। इसमें दो चीज़ है दोस्तों, एक तो ये कि आप जब घर में किसी को रखते हैं तो उससे सिक्योरिटी कंसर्न बढ़ता है, आपको उनका बैकग्राउंड चेक करना पड़ता है। अगर वो छुट्टी पे चले जाए या आपको काम वाला कोई बदलना पड़े तो उसके लिए फिर आपको नए का बैकग्राउंड चेक करना पड़ता है और एक इंडिपेंडेंस की भी बात होती है। तो पेरेंट्स के लिए डिश वॉशर और ऑटोमेटिक मशीन और ड्रायर अगर हो तो पेरेंट्स के लिए कंफर्ट बहुत आसान हो जाता है। अब हम मुन्ना पापा से पूछेंगे कि इंडिया में तो डिश वॉशर अभी इंस्टॉल नहीं है, पर यूएस में डिश वॉशर और वॉशर ड्रायर का उनका क्या एक्सपीरियंस रहा? क्या वो खुद कर सकते हैं सब कुछ और क्या वो कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट है ये सब कार्य करने में?
मैं जहाँ तक समझता हूँ कि हमारे जो परिवार के बुज़ुर्ग लोग हैं, दंपतियाँ हैं, वो शारीरिक रूप से इतने सक्षम हो कि वो डिश वॉशर चला सकें और जो नए नए ये इक्विपमेंट निकल रहे हैं, इसका प्रयोग आसानी से कर सकें। इस, इसमें डिश वॉशर भी आजकल इंदौर में आ चुके हैं और काफ़ी पहले से आ रहे हैं। बस शर्त यही है कि हम सक्षमता से उसका उपयोग कर सकें।
और आपने जब यहाँ मशीन चलाई वॉशर और ड्रायर, तो आपको वो चलानी आ गई? कुछ डिफिकल्टी हुई आपको उनमें?
नहीं, मुझे कोई डिफ़िकल्टी नहीं हुई। मैं जब इंदौर में था, तब मैं मेरे घर ये ओवन था, वॉशिंग मशीन भी थी, पर मैं कुछ तो आलसी के कारण उसको चलाने में थोड़ा समर्थ नहीं था, पर यहाँ आके मैं सात दिन में सब सक्षम हो गया।
तो मैंने मुन्ना पापा को यहाँ पर वॉशिंग मशीन और ड्रायर की प्रैक्टिस कराई और थोड़ी बहुत डिश वॉशर की भी प्रैक्टिस कराई ताकि वो इनका उपयोग भारत में कर सकें। हमारा तीसरा पॉइंट है हेल्थ, जो कि सेकंड जो हमारा अगला इशू है। तो हमने अपार्टमेंट लोकेशन में बताया था कि जब भी हम अपार्टमेंट ले, घर ले, तो वो ऐसी जगह ले जहाँ पर अस्पताल आसपास हो। इसके अतिरिक्त हमें पेरेंट्स को हमेशा मोटिवेट करना है कि वो चेकअप कराए, हर चीज़ का चेकअप कराए, चाहे वो ईसीजी हो, चाहे वो सीटी स्कैन हो, ब्लड टेस्ट हो, और हो सके तो पंद्रह दिन में या एक महीने में हम घर पर ही भिजवा दें चेकअप कराने वाले लोगों को। और इन इंडिया में इंश्योरेंस अच्छा ले, क्योंकि जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है नया इंश्योरेंस लेना मुश्किल होते जाता है। और बहुत सारे मेडिकल शॉप्स हैं जिनको कि हम प्री पेमेंट कर सकते हैं, जो मेडिसिन टाइम पे पहुंचा दें और नज़र भी रखें। तो पापा, आप कौन-कौन से चेक इंडिया जाके इस बार कराने वाले हो?
मैं जहाँ तक समझता हूँ कि मुझे हार्ट की चेक चेक करवाना और किडनी की, मुझे शुगर है, इसलिए हार्ट और किडनी की जाँच करवाना बहुत ज़रूरी है और मेरे इंश्योरेंस में वो शामिल भी है। बस शर्त यही रहती है कि एक दिन पहले मुझे अस्पताल में एडमिट होना पड़ेगा।
तो दोस्तों, आप अपने पेरेंट्स से बोलिए, उनके पीछे पड़िए कि वो ये चेकअप कराए। चौथा पॉइंट है नेटवर्किंग। नेटवर्किंग बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इमोशनल वेलबींग के लिए पेरेंट्स की नेटवर्किंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसके लिए उन्हें लाइक माइंडेड लोग, जैसे वो लोग जिनके बच्चे यूएस में हैं, उनसे नेटवर्किंग बढ़ानी चाहिए। इसके अलावा ओल्ड एज पीपल की भी नेटवर्किंग अलग से होती है, उनसे भी, उनमें भी पेरेंट्स को इन्वॉल्व होकर अपनी नेटवर्किंग बढ़ानी चाहिए। सीनियर सिटीजन के ग्रुप्स हैं, रिलेटिव्स और नेबर्स को नेटवर्किंग बढ़ाने के लिए बच्चों को, यानी हमें खुद उनसे बात करनी चाहिए और उनसे कम्युनिकेशन का चैनल ओपन रखना चाहिए। आ, इस बारे में आपका क्या विचार है पापा?
हाँ, ये भी बहुत एक महत्वपूर्ण विषय है कि हमारा जो संपर्क है, आपसी संपर्क, वो अमेरिका से बच्चों के और पेरेंट्स के बीच लगातार सतत होने चाहिए और साथ ही रिश्तेदार और अन्य भी ग्रुप के लोग, आजकल इंदौर में ग्रुप भी बन चुके हैं, जो सीनियर सिटीज़न ग्रुप हैं, जो घूमते हैं पार्क में और एक दूसरे से त्योहारों पे मिलते भी हैं। अतः ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है।
पांचवा पॉइंट है इमोशनल हेल्थ। हमें ये चेकअप करवाते रहना चाहिए कि हमारे पेरेंट्स की इमोशनल हेल्थ कैसी है। इसके लिए भी जो ज़रूरी स्टेप्स है उनको लेना चाहिए और पेरेंट्स से कम्युनिकेशन रेगुलरली करते रहना चाहिए, थोड़ा टाइम निकाल के, चाहे वो वॉइस के थ्रू हो, टेक्स्ट के थ्रू हो या वॉइस रिकॉर्डिंग के थ्रू हो। छठा पॉइंट है ऑनलाइन वेबसाइट्स और पेमेंट सिस्टम। तो हम यहाँ पर अमेज़ॉन से डायरेक्टली इंडिया में सारी चीज़ ऑर्डर कर सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी बिल और रेंट ऑर्डर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से कोशिश की थी रेंट, इलेक्ट्रिसिटी बिल और अमेज़ॉन पे कुछ ऑर्डर करने की, तो वो सब यहाँ से डायरेक्टली हो जाता है और इसके थ्रू भी पेरेंट्स की लाइफ ईजी हो जाती है क्योंकि हर पेमेंट आज ऑनलाइन है। तो आप भी पता लगाएँ कि किस तरीके से आप इलेक्ट्रिसिटी बिल, रेंट और अमेज़ॉन ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा वीडियो। इसको हम और डिटेल में बताएँगे। आप हमें कमेंट्स करके बताइए आप क्या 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 जानना चाहते हैं और हम इसके पॉइंट्स को एक्सपेंड करके आपको और डिटेल में इस विषय पे वीडियो बनाएँगे। आपको कुछ और बोलना है पापा क्लोजिंग स्टेटमेंट?
बस यही है कि इन सब बातों का ध्यान रखें और हमें अपने नए नए सुझाव भेजें ताकि हम अपने इन विषयों पर और सुधार की आवश्यकता हो तो सुधार कर सकें। धन्यवाद।
धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं।